सर्व मंगल मांगल ले, शिवी सर्वात शाधिके, शर्णे त्रेंब केकोरी, नारा येनी नमस्तुते, जै माहदादी, स्वागत है आप सभी का एक बार फेसे दोस्तों नवराती की महानब्मी पर किसी कन्या को यह एक चीछ चरू दे देना नब्दुर का मा की किरपासी, एकी रात में सभी कष्ट, रोग, दुख, तरित्ता दूर हो जाएंगे जीवन भर कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी आपकी बंद किस्मत के ताले भी खुल जाएंगे माता रानी आपको मन चाहा बर्दान देंगी हर कारे में सफलता मिलने लग जाएगी दोस्तों नवरात्री का पावन पर्व चल रहा है यह पर माता रानी को समर्पित होता है नवरात्री का वैसे तो हर दिन बहुत खास होता है लेकिन नवरात्री में आने वाली दुर्गा अश्टमी का विशिश महत्व होता है इस दिन मातारानी का श्रिंगार अवश्य ही करना चाहें शास्तों के अनुसार नवरात्री की माह सब्तमी की रात्री को मातारानी अपने नेतर खोलती है इसलिए महा अश्टमी की दिन माह का पूजन कहने से माह की अस्यम कृपा प्राप्त होती है देवी भागवत पुराण के अनुसान नवरात्री माह की कृपा प्राप्त कहने के लिए सरवशिष्ट माने जाते है नवरात्री में मा की कृपा प्राप्त कहने का सबसे आसान उपाय है कन्या पूजन कहना वैसे तो नवरात्री में रोजाना ही कन्या पूजन किया जा सकता है लेकिन नवरात्री की महा अश्टमी और महा नम्मी पर कन्या पूजन कहने से काई कुना अधिक पुन्य फल प्राप्त होता है और नवरात्री प्रत और पूचन का भी पूर्ण फल मिलता है इस पार नवरात्री की महा डब्मी का पर 23 अक्टोबर दिन सौंबार को है महा रब्मी की पावन परपर इस पार स्वासित्जयोग के साथी तीन राजयोग बन रहे है इस पार के महा डब्मी राजयोग देने आई है इन अध्बुस्यायोग में कन्या को ये एक छोटी सी चीज़ जरूर दे देना नव्दुर का मा आपके सभी कश्डों को दूर कर देंगे मानिताओं के अनसार जब तब हवन, पूजन और ब्रत इत्यादी से माता रानी इतने प्रसंद नहीं होती जितना कन्या पूजन से होती है कन्या पूजन के बेना माता रानी के ब्रत और पूजन अधूरे रहते हैं अधिकता यही धारना है कि जिन्होंने नवरात्रे के ब्रत करें हैं उन्हीं को कन्या पूजन करना चाहें लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कन्या पूचन माता रानी के सभी भक्तों को अवश्य ही करना चाहिए क्योंकि कन्या पूचन के बिना माता रानी की गृपा प्राप्त नहीं होती दोस्तों आज की इस बीडियो में हम आपको एक ऐसी चीछ के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप नवराती की महा अश्टमी यहां महानबमी के दिन किसी कन्या को भेंट में अर्पित कर देते हैं तो इसे आपको मातारानी की असीम कृपा प्राप्त होगी मातारानी की कृपा से बड़ी से बड़ी परीशानी खत्म हो जाएगी दुर्भा के भी सौफा की में परवर्दित हो जाएगा और माता रानी की कृपा से कष्टों से छुटकारा मिलेगा दोस्तों नवरात्री की महा अश्टमी और महा नमी दोनों ही दिन कन्या पूजन के लिए सर्वशिष्ट होते हैं इसलिए आप इन दोनों दिनों में से किसी भी एक दिन कन्या को यह भेंट दे सकते हैं कन्या को भेंट देने के नहीं सबसे पहले इसनान कर सुच्छ बस्त धारन करें आप काले रंग के कपड़े ना पहनें अब आप एक लाल रंग की चुनरी लें आपको लाल रंग की नई चुन्री लेनी है और ध्यान रखें चुन्री पर गोटा लगा होना चाहिए क्योंकि गोटे वाली चुन्री ही माता रानी को अर्पित की जाती है और आज के दिन कन्या पूजन हम इसी लिए करते हैं क्योंकि कन्याओं को माता रानी का स्वरूप बाना जाता है कन्या को कुछ भीन देने का मतलब है यह भीन हम माता रानी के चर्णों में अर्पित कर रहे हैं भुजिन कराने का मतलब है, हम माता रानी को भोग लगा रहे हैं। अब आप इस चुन्री को प्लेट में रखें। और माता रानी के सामड़ी एक दिया जलाएं और एक सुगंति थूपत्ती जलाएं। इसके बाद माता रानी को कुमकुम से तिलक करें। तिलक करने के थोड़ी सी मखाने, थोड़ी सी बताशे और कुछ सिक्के रखें। यह सभी चीजें आपको इस चुन्री पर रखनी हैं। और इस चुन्री को आपको अब प्लिर सहित माता रानी के सामनी रखकर माता रानी को अर्पित करना है। माता रानी को चुन्री अर्पित करने के प मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आप माता रानी को प्रणाम करें और आपके जीवन में जो भी समस्य चल रही हैं उन समस्या को दूर करने के प्रात्ना करें आपकी जो भी मनुकामना है बहें माता रानी के सामने कहें और मनुकामना पूण करने के प्रात्ना करें इस तर अब इस चुन्री को ले जाकर आप 10 वर्षी छूटी किसी कन्या को भेंट में दे दें देवी भागवत पुरान के अनुसार नवरात्री में उन्हीं कन्या को माताराणी का स्वरूप माना जाता है जो रज्यस्वला नहीं होती इसलिए दसवर्ज से छोटी कन्या को ही आप यह भीट अर्पित करें कन्या को भीट देने के लिए आप कन्या से कहें कि वह अपनी दोनों हाथ में लाएं और कन्या के दोनों हाथ में आपको यह चुन्री, बताशी, मखानी और सिक्कों के साथ रख देनी है कन्या को भेट देने के बाद आप कन्या के पैच हुए और उन्हें प्रणाम करें आपको यह भेट कन्या को माता रानी का सुरूप मानते हुए देनी है और माता रानी का सुरूप मानते ही आप कन्या के पैच हुए और कन्या से आश्रवाद ले दोस्तों कन्या को इस तरहें भेट देने से माता रानी अतिशीक के ही प्रसन हो जाती है और अपने भक्तों के सभी कश्टों को दूर करती है इस तरहें कन्या को भेट अर्पित करने से आप देखेंगे कि माता रानी की कृपा से जल्द ही आपका दुर्भा के भी सौभा के में बदल जाएगा और किसम साथ देने लगेगी जिससे आपके बिगड़े हुए कारे भी बनने लग जाएंगे अगर आपने अपने घर में कन्याओं का पूजिन करने के लिए कन्याओं को आमंत्रित किया है आप सभी कन्याओं को यह भी बना दे सके तो किसी एक कन्या को जिसमें आपको माता रानी के दर्शन हो जहां आपको मन से लगे कि यह कन्या बिलकुल मादा राने का स्वरूप है और मादा राने इस कन्या की रूप में आपको आश्रवात देने आई है आप यह भीन उस कन्या को ही दे दोस्तों नवरात्री में कन्याओं को भीड देने की इलाबा स्वागन महिलाओं को भीड देने की परंपरा है दीवी भागवत पुरान के अनुसार बिवाहित महिलाओं को नवरात्री की प्रथम दिन या फिन नवरात्री की महा अश्ट में या महा नम्मी के दिन माता राने को सुहाक की सामगरी अर्पित करने चाहिए सुहाक की सामगरी जैसे की बिंदिया, बिच्छुआ, महंदी, महाबर, सिंदूर, इत्यादी इनके साथ ही लाल साड़ी, लाल चुन्री, लाल बस्तर भी माता राने को अर्पित किये जाते है और पूचन के पश्चात अगर आपने पहले दिन अर्पित किये हो या अश्टमी पर किये हो यह सभी सामगरी माता रानी के चर्णों में नवी तिथी तेक रखी रहने देनी चाहिए और नवमी दिथी को यह सामगरी माता रानी के प्रशास रूप किसी स्वहागन महिलाओं को भेट मिस दें यह सामगरी खास तोर पा स्वहागन भ्रामणी को या फिर आपकी स्वहागन नरत या साज हो उनको आप भेट में अर्पित कर सकते हैं ऐसा करने से माता रानी की कृपा से स्वाभाग की प्राप्ति होती है बैवाहिक जीवन सुख में बनता है पती पत्नी में आपसे प्रेम बढ़ता है और माता रानी की कृपा से घर परिवार में खुश्या बनी रहती है स्वहागर महिलाए ही नहीं माता रानी के सभी भक्त इस तरहें माता रानी को स्वहाग की सामगरी अर्पित कर किसे स्वहागर महिला को अगर भेंट करते हैं तो इससे माता रानी की असेम प्रुपा प्राप्त होती है और कश्टों से छुटकारा मिलता है दोस्तों नवराती का पर मा आधी शक्ती तुर्गा को समर्पित होता है मानिताओं के अनुसार पूरे साल भर जब तब पूजन और होम करने से मा इतनी प्रसंद नहीं होते जितना नवराती में कन्या पूजन से हो जाती है इसलिए आप नवराती के पावन पर मा की कृपा प्राप्त कहने के लिए कन्या पूजन अवश्य ही करें और कन्या को यह भीट अवश्य ही दें अगर आपने नवराती के प्रत नहीं रखे हैं तब भी आप कन्या को यह भीट अवश्य ही दें ऐसा कहने से माता रानी की असेम कृपा प्राप्त होती है अगर आप रजस्वला है याने की आपको पीरिड हो रहा है और आप इस तरहें पूचन कर कन्या को भीट नहीं दे सकते तो आप अपने परिवार में अपने बच्चों दोरा भी कन्या को इस तरह भी दिला सकते हैं ऐसा कहने से भी आपको माता रानी की कृपा प्राप्त होगी और आपको अपने प्रत और पूचन का पूर्फल मिलेगा अमीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो की फुली सलाइक करें हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रsteदारों में जादर से जादर शेयर करें जिस से भेए भी इसका लाप उठा सकें हमारी और भी वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले तैंक्स फॉर वाचिंग टाती राती